प्रिये रेंजन और आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा मोटर्स स्टॉक के बारे में आज की ट्रेडिंग सेशन में जो मूरत ट्रेडिंग थी उसके अंदर देखेंगे तो टाटा मोटर्स जो है वो फ्लैट पोजेटिव ट्रेड में क्लोज होते वे दिखा है इस स्टॉक में डिस्प्यूट के आया है समीड अरोरा जो कि एक नामचीन निवेशक हैं कुछ फंड्स भी वो चला रहे हैं उनके क्या व्यूज हैं क्यों वो इसे स्टॉक को लाइक नहीं करते हैं आगे के ट्रेड नियूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेल कोलियो था मोर्ट ट्रेडिंग को ले करके नेक्स्ट वन येर के लिए स्टॉक सजेस्ट करा गया लेकिन यहां पे देखेंगे तो अरोरा जी जो है इस स्टॉक को पसंद नहीं करते हैं इवेन स्टार्टा मोटर्स कीप आउट परफॉर्मिंग समीड अरोरा सेज ही दो ही लाइक देख और इसमें इनका यह कहना है जो रीजन है है वी केपेक्स करा गया है ऐसे बिजनेस में जिसके मार्जिन की प्रोफिटिबिलिटी की कोई भी गैरेंटी नहीं है ऐसा अरोरा जी का कहना है और जब यह मनी कंट्रोल प्रो के कुछ बात कर रहे थे तो इन्होंने क्या कहा है उसको समझेंगे पहले देखेंगे तो 65% delivery stock ने दिया है ट्रेंड इस्टॉक ने दिखाया है और यहां अरोरा जी क्या कहरे है जो एवी है, पोजिसंन इन एलेक्टिक वहकल अरूरा, नहीं है उसको थोरा समझेंगे, अरूरा जी कहाँ है एंटरिनल कमशन इंजन से इवी बनाने में फिप्टीन बिलियन डालर इसने capex करा हुआ है जिसके बाद भी margin बहतर नहीं होने वाले हैं ऐसा Aurora जी का मानना है the cars were being made before cars are being made now nobody is saying that you will make more enough margin nobody is saying you will have bigger volumes over all of cars ये एक बरे रीजन है जिसके कारण ये इसको पसंद नहीं करते हैं और ये पसंद नहीं करते हैं उससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि यहां देखेंगे credit rating ने भी improve करा है और जो JLR है उसके sales काफी यहां देखेंगे JLR which contributes about 80% of Tata Motors revenue has gradually ramped up its production volume over the past four quarter as supply chain constraints subsides leading to a nearly 25% growth in rolling 12 month और जो JLR है वो काफी एक read की हड़ी है Tata Motors की तो समीर अरोरा जी किन बातों से ज्यादा भैकना नहीं है ये लोग कुछ ऐसे ही कहेंगे जिसके कारण आप बड़ा पैसा नहीं बना पाएं टेक्निकली देखें तो stock जो है trend तो strong है लेकिन जो super trend है super trend ने यहां selling का indication दे दिया है और phrase 672 के उपर ही एक बड़ा trend दिखेगा जब तक इस level को breakout नहीं करता है थोड़ा आपको downtrend भी दिख सकता है MSCD के signal भी buying से selling के तरफ change होते दिख रहे हैं जो delivery है वो इस stock में better दिख रही है जो technical trend है वो भी positive दिख रहा है लेकिन एक बार इसके chart को देखेंगे तो एक range में यह stock stuck होते हुए दिख रहा है और यहां यह support दिख रहा है और यह resistance दिख रहा है तो 670 के उपर ही जो short term trader है वो इस stock में long करेंगे overall trend consolidate है और short करने के लिए भी हमने कहा कि minimum 640 के level को breakdown करने के नीचे 618 600 और 560 से 20 तक के levels दिख सकता है जो long term दिख सकते हैं बने रहें एक value buying opportunity का वेट करें वो जब आएगा मैं surely आप तक भी यह बातें share करें